अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा पुलाव जिसका नाम है kabuli pulao, अफ़गानी पुलाव भी कह सकते हैं आप इसे। मटन में बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी mutton kabuli pulao बनाते हैं। चलिए सबसे पहले हम एक क्विक मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। ये है दो छोटी चाय के चम्मच ज़ीरा, सात आठ हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, एक छोटी डंडी दालचीनी की। एक फ्राई पैन में डाल दीजिए, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए भून लीजिए। तब तक भूनिए ये गरम मसालों को जब तक इसके है ना एरोमेटिक खुशबू निकलना ना शुरू हो जाए। बस आपको लगेगा बढ़िया सी खुशबू निकल गई है तो आप चूल्हा कर दीजिए बंद और इसे एक प्लेट में निकाल लीजिए। ठंडा हो जाए तो इसे बहुत अच्छा बारीक पीस कर इस तरीके से पीस लीजिए और साइड पर रख दीजिए। अब एक कुकर लीजिए, उसमें मैं असली घी डाल रही हूँ, आप तेल भी डाल सकते हैं, बट असली घी में पकाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो मैंने मेरे हिसाब से डाला, आप आधा कप जितना डाल सकते हैं। इसमें तीन मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइस करी हुई डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक लाइट गोल्डन नहीं हो जाती। लाइट गोल्डन हो जाए प्याज तो इसमें डाल दीजिए आधा किलो गोश्त। मैंने बड़े बड़े पीसेस किए हैं, धोया हुआ है, दो तीन पानी से धो के नितारने मैंने साइड पर रखा था। और दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर दो तीन मिनट तक भून लीजिए। अच्छा, उसी समय मैंने नमक भी एक छोटा चाय का चम्मच डाल दिया कि मटन के अंदर भी नमक चढ़ेगा ना। जब दो तीन मिनट हो जाए, जो मसाला हमने पीस कर रखा है वो थ्री फोर्थ जितना डाल दीजिए, थोड़ा सा साइड पर रहने दीजिएगा। और यहाँ पर इसे बार बार चलाते हुए भी मसाले के अंदर दो तीन मिनट तक मीडियम आंच करके इसे फ्राई कर लें। जब मीडियम आंच पर दो तीन मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ पानी। अब आप चाहें तो यहाँ पर दो कप पानी डाल सकते हैं, बट मैंने तीन कप पानी डाला है। इसे ढक कर इसे फास्ट आंच पर एक सीटी खिला लीजिए। जब फास्ट आंच पर एक सीटी हो जाए तो स्लो आंच करके इसे ग्यारह बारह मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। ये है आधा किलो बासमती चावल। सबसे पहले मैंने इस कप से नापा है और फिर इसे दो तीन पानी से धो के फ्रेश पानी में आधे घंटे के लिए भिगाने रख दीजिए। लेकिन नापिएगा ज़रूर, हाँ, वो कप का मेजरमेंट हमें बहुत ज़रूरी है। ये है 150 टू 160 ग्राम गाजर, ऐसे लंबे लंबे मैंने काटे हैं और ये वन फोर्थ कप से ज़्यादा है और आधा कप से कम है किशमिश। एक फ्राई पैन के अंदर दो टेबलस्पून असली घी डाल दीजिए और इसका चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। और ये गाजर डालकर मैं यहाँ एक छोटा चाय का चम्मच शक्कर डाल रही हूँ, क्योंकि ये पुलाव के अंदर शक्कर होती है, मतलब मिठास होती है, हल्की सी होती है, मतलब एकदम भी नहीं। लेकिन मैं यहाँ एक छोटा चाय का चम्मच इसके लिए डाल रही हूँ क्योंकि मैंने ऑरेंज गाजर है, ये मीठी नहीं है। अगर आप लाल गाजर ले रहे हो तो आधा छोटा चाय का चम्मच ही डालिएगा। चूल्हा मीडियम करके इसे बार बार चलाते हुए तकरीबन तीन चार मिनट तक भून लीजिए। हमें तब तक भूनना जब तक है ना हल्के से पक जाए और इसे क्रंचीनेस भी रहे, कच्चे भी ना लगे, है ना। चलिए जब तीन चार मिनट हो जाए मीडियम आंच पर तो इन्हें निकाल कर साइड पर रख दीजिए।
अब वही फ्राई पैन के अंदर मैं फिर से एक टेबलस्पून जितना घी डाल रही हूँ। चूल्हा मैंने बंद कर दिया था, इसके लिए चालू कर दिया है मैंने। और ये जो किशमिश है ये डाल दीजिए और इसे बस मीडियम आंच पर तब तक पकाएं जब तक फूल नहीं जाती। बस फूल जाए तो इन्हें भी निकाल कर साइड पर रख दीजिए प्लेट के अंदर। चलिए ये गाजर और किशमिश हो चुके हैं, मैं इन्हें साइड पर रख देती हूँ। अब हम ये चेक कर लेते हैं, कुकर अच्छे से ठंडा हो जाए तो खोलकर गोश्त यानी कि मटन चेक कर लीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से हो चुका है। तो अब इन्हें क्या कीजिए, निकाल लीजिए नितार कर और एक प्लेट में रख दीजिए। अब हम ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये जो नीचे आपको स्टॉक कहिए या यखनी है, हमें उसे मेजर करना है। तो मेरे तीन कप थे, 500 ग्राम चावल थे, तो तीन कप बासमती राइस है, तो मुझे चार कप पानी चाहिए। तो वैसे मैं दूसरी पतीली ले रही हूँ, आप चाहें तो कुकर में ही ये मेजर करके वापस कुकर में ही डाल सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मेरे पास तकरीबन पौने चार कप तकरीबन पानी निकला, आप देख सकते हैं। तो मैं बस वन फोर्थ कप जितना पानी कुकर में डाला और चलाकर इसमें डाल दिया। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और हाँ, चावलों के भाग का नमक डाल दीजिए, वो आप आपके हिसाब से कर सकते हैं और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। अब यहाँ पर मैं पहले चावल डाल देती हूँ, आप चाहें तो गोश्त यहाँ पहले डाल सकते हैं। अब मैं क्यों नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि मेरा बहुत अच्छे से गोश्त हो चुका है, तो एकदम छूट ना जाए ना इसके लिए। अब यहाँ नितार कर चावलों को डाल दीजिए, उसके बाद गोश्त भी डाल दीजिए यानी कि मटन, और जो भी प्लेट के अंदर भी लगा हुआ हो मटन वो भी सारा प्लेट का भी निकाल लीजिए और पोंछ कर इसमें डाल दीजिए और इसे फास्ट आंच पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक ऑल the most ये जो पानी है ड्राई आउट नहीं हो जाता। बस बीच में एक बार चला लीजिएगा। मैंने चखा, मुझे हल्का सा कम लग रहा है नमक, तो मैंने फिर से थोड़ा और डाला है। आप आपके हिसाब से चखिएगा और नमक डालिएगा चावलों के भाग का। अब ये बहुत अच्छे से ड्राई आउट हो चुका है। तो अब क्या करते हैं मालूम है, वो जो हमने साइड पर मसाला बनाकर रखा है वो इसके ऊपर इस तरीके से चारों ओर डाल दीजिए। हमने जो गाजर और ये जो किशमिश रखी है साइड पर वो सारा डाल दीजिए इसके ऊपर। अब मैं थोड़ा-थोड़ा साइड पर रख देती हूँ गाजर और किशमिश, मैं ऊपर से डेकोरेशन के लिए, डेकोरेट करने के लिए डालूंगी। तो ये डाल दीजिए, चूल्हा स्लो आंच कर दीजिए सबसे पहले तो। मेरी पतीली पतली है तो मुझे तवे की ज़रूरत होगी, अगर आपकी थिक बॉटम की है तो ज़रूरत नहीं होगी। बट मैंने क्या किया है, साइड पर दो तीन मिनट पहले फास्ट आंच पर ना तवे को गर्म करने रख दिया था। फास्ट आंच पर जब अच्छा गर्म हो गया तो मैं यहाँ नीचे रख देती हूँ तवा, इसके ऊपर पतीली रख दीजिए, इसके ऊपर ढक्कन लगाकर इसके ऊपर कुछ वजन रख दीजिए और स्लो आंच पर तकरीबन पंद्रह मिनट तक दम पर पकने दीजिए। जब पंद्रह मिनट हो जाए तो ये देखिए क्या बढ़िया लग रही है। अब आप चाहें तो एज it is रहने दे सकते हैं या मेरी तरह चावलों को फोड़ लीजिए। इसे मैं फोड़ना कहती हूँ, मतलब चलाना कहती हूँ। अब एक बार फोड़ लिया मैंने तो इसे ढक कर पंद्रह बीस मिनट के लिए एज it is रहने दूंगी। पंद्रह बीस मिनट के बाद उसे सर्व करूंगी सो that चावल टूटेंगे नहीं। ऐसा करने से क्या होता है ना, दस पंद्रह मिनट के बाद आप सर्व करते हो ना तो चावल टूटते नहीं और बढ़िया से खिले खिले और साबुत साबुत आपको चावल मिलते हैं। तो ये देखिए बन गया हमारा बढ़िया सा मजेदार सा Mutton Kabuli pulao. वैसे ऑथेंटिक kabuli pulao के अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डाला जाता है, मैंने डाला है, ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन तब भी मैं आपको एडवाइस करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट ज़रूर डालिएगा। यहाँ पर मैं जो साइड पर रख दी हूँ किशमिश, थोड़ा सा डेकोरेट कर देती हूँ किशमिश और गाजर से और गर्मा गर्म इसे सर्व करती हूँ। बस इसमें ये वाली रेसिपी में स्पाइस तो आप देख सकते हो कुछ ऐसा खास है ही नहीं, बस गरम मसाले थोड़े डाले हुए, वो भी ज़्यादा नहीं डाले हैं, लेकिन तब भी बहुत ही फ्लेवरफुल और डिलीशियस लगती है ये वाली बिरयानी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने इसी तरीके से डिफरेंट टाइप्स के पुलाव्स और बिरयानीज मटन के अंदर बनाई है, मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।